Hello friends, welcome to Jyoti's kitchen. Friends, आज हम बनाने वाले हैं मूंग दाल डोसा रेसिपी, जो कि full of crunch and crispy रहेगा। इसे बनाना बहुत ही आसान होगा और हम इसे सुबह के ब्रेकफास्ट में बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होता है क्योंकि हम इसमें साबुत मूंग दाल का यूज़ करेंगे तो ये प्रोटीन और फाइबर से भरपूर है और इसके साथ ही इसमें अन्य भी बहुत सारे पोषक तत्व तो पाए जाएँगे। तो फ्रेंड्स, चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कप हरी मूंग दाल ली है और दो चम्मच चावल। मूंग दाल को मैंने सात से आठ घंटे भिगा लिए हैं। यदि आपको सुबह में ब्रेकफास्ट में बनाना है डोसा तो आप रात में इसे भिगा लें। तो मैंने यहाँ पे छिलके वाली ही मूंग ली है, साबुत मूंग। और यहाँ पे मैंने दो चम्मच चावल भी भिगा लिया था साथ में इसके। अगर आपने चावल नहीं भिगाया है तो आप इसके जगह चावल का आटा भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और उसमें भीगी हुई मूंग को डालेंगे। अब हम इसमें भीगा हुआ चावल भी मिला लेंगे। यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच चावल लिए थे और इसे भिगा के रखे थे। तो अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम डालेंगे प्याज। प्याज मैंने एक ली है, इसे रफली चॉप कर लिया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे प्याज ऑप्शनल है, यदि आप नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं दो बड़ी मिर्ची डाल रही हूँ, तो मिर्ची ये कम तीखी है इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा अमाउंट में डाली हूँ। और दो टुकड़े अदरक के, इसके साथ ही हरी धनिया पत्ती भी डाल दे रही हूँ, इससे हमारे डोसे का स्वाद और बढ़ जाएगा। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे हमारा पेस्ट बन के तैयार है। मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। फ्रेंड्स, हमें इसमें पानी डाल के नहीं ग्राइंड करना है, अगर बहुत ज़रूरी लगे तो एक से दो चम्मच डाल सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच नमक डाला है, आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक मिलाएं और इसे अच्छे से मिक्स कर ली हूँ मैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी थिकनेस, इसकी कंसिस्टेंसी इसी प्रकार से रहनी चाहिए, पतली नहीं रहनी चाहिए ज़्यादा। अब मैंने तवे को गर्म किया है और इसको टिश्यू पेपर या फिर किसी कॉटन के कपड़े से ऑयली कर लेना है। तो मैंने इसे अच्छे से ऑयली कर दिया है। अब हमें चेक करना है तवा हमारा अच्छे से हीट हो गया है कि नहीं। तो यहाँ पे तवा हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हमें तवे के सेंटर में डोसा पेस्ट को डालना है। तो मैंने यहाँ पे पेस्ट को रख दिया है और कुछ इस तरीके से सेंटर में हमें गोलाकार में इसे फैला लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कुछ इस तरीके से इसे एक डायरेक्शन में घुमाते हुए अच्छा सा शेप दे दिया है और इसे बराबर हमें एक ही डायरेक्शन में फैलाना है ताकि जो हमारे डोसे का लेयर बने वो अच्छा बने और एक बराबर बने। अब ये नीचे से पकना शुरू हो गया है तो हम ऊपर का जो एक्स्ट्रा पेस्ट है उसे कुछ इस तरीके से स्पून की हेल्प से हटा लेंगे, जिससे कि एक बराबर बने हमारा डोसा और कहीं से कच्चा न रह जाए।
तो फ्रेंड्स, अब हमारे डोसे का कलर चेंज हो रहा है और ये नीचे से पकना शुरू हो गया है। तो अब हम इस पर थोड़ा सा किनारे से ऑयल लगाएंगे। आप घी लगाना चाहें तो घी भी लगा सकते हैं, उससे और अच्छा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे मैंने ऊपर भी थोड़ा सा इसे ऑयली कर दिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, साइड से ये अपने आप निकलना शुरू हो रहा है। तो ये अच्छी तरीके से नीचे से पक गया है, तो हम इसे अब निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा हमारा डोसा बनके तैयार है, एकदम क्रिस्पी। तो इसी प्रकार से हम बाकी बचे हुए पेस्ट को भी बना लेंगे। यहाँ पे मैंने तवे को ऑयली कर लिया है और सेंटर में डोसा बैटर डाल करके इसे राउंड शेप में घुमा करके फैला लिया है अच्छे से। ये देखिए, कुछ इस प्रकार से मैंने दूसरा डोसा भी बनाया है। इसका भी हम एक्स्ट्रा पेस्ट जो है ऊपर से हटा लेंगे ताकि एक बराबर लेयर बन जाए डोसे का। और इसे ऑयली करेंगे हल्का सा साइड से। ऊपर भी हमें थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है। और अब आप देख सकते हैं साइड से ये खुद से ही निकलने लगा है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे तवे से। अच्छे से ये सिक गया है, एकदम क्रिस्पी कुरकुरा हमारा डोसा तैयार है। और इसी प्रकार से हम बाकी बचे हुए डोसे को भी सेक लेंगे और अब हम इसे खाने के लिए प्लेट में सर्व करेंगे। तो यहाँ पे हमारा डोसा बनके तैयार है, एकदम कुरकुरा। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे चेक कर ले रही हूँ, एकदम ये क्रंची है, कुरकुरा हमारा डोसा तैयार है बनके। तो फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई, वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।